Hello everyone, good evening to all of you. Once again, welcome back on my YouTube channel Learn with Concept by Archana Vishwakarma. Now it's me signing in. Hope you all are good. जैसे कि आप सभी को पता है कि क्वेश्चन सीरीज का वीडियो चल रहा था यहाँ पे, और अभी हम क्वेश्चन की सीरीज में अपने नेक्स्ट कोर्स पर आ गए हैं जो कि कोर्स सिक्स है, GenderSchoolAndSocietyPreviousyearQuestionpaperlearnwithconceptbyArchanaVishwakarma B.Ed first year. इसका मैंने एक वीडियो और अपलोड किया हुआ है क्वेश्चन पेपर का, आप उस क्वेश्चन को देखिएगा, वो क्वेश्चन जरूर आपको हेल्प करेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए, अभी जो सेशन है हमारा 2016 एंड 18, 2016 से 18 का बैच का है, बीएड फर्स्ट ईयर का एग्जाम, बीएड फर्स्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर है ये, और कोर्स सिक्स है जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी। आपका टाइम ड्यूरेशन है फोर्टी आवर्स, ठीक है। आप देखिए इसमें से भी आपको क्या फाइव क्वेश्चन करने हैं total, any four question. Question number six is compulsory, ठीक। चलिए, पहला क्वेश्चन दे रखा है, what constitutional provisions have been provided in India for the upliftment of women and their education, discuss. Bharat में स्त्रियों के अनुत्थान, अभ्युत्थान एवं शिक्षा के लिए कौन-कौन से संवैधानिक प्रावधान हैं, उसकी विवेचना करनी है आपको। Number two, establish relationship between education and society with education, society and education with reference to the aims of education. शिक्षा के लक्ष्यों के संदर्भ में समाज एवं शिक्षा के बीच संबंध स्थापित कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, discuss the role of school in removing gender inequality, यानी कि लैंगिक असमानता को दूर करने में विद्यालय की क्या भूमिका है, उसकी विवेचना करनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, discuss the role of law and state in meeting the challenges of gender discrimination. लिंग विभेद की चुनौतियों को दूर करने में कानून एवं राज्य की भूमिका की विवेचना कीजिए। Question number five, how can sexual abuse and violence be identified and minimised through education, discuss. किस प्रकार शिक्षा के माध्यम से लैंगिक दुर्व्यवहार एवं हिंसा की पहचान की कमी की जा सकती है, विवेचना कीजिए। सिक्स है, write short notes on any two of the following. निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। पहला दे रखा है difference between sex and gender, B दे रखा है सेक्सुअल हैरेसमेंट सेल, लैंगिक दुर्व्यवहार कोषांग जिसको बोलेंगे हम, सी दे रखा है role of Panchayati Raj in women empowerment, और डी दे रखा है role of culture in minimising gender inequality, लैंगिक असमानता को दूर करने में संस्कृति की भूमिका। इन सारे क्वेश्चंस के आंसर मेरे आपको जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी की कंप्लीट प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप जरूर देखिए। Learn with concept by Archana Vishwakarma. Now it's me signing off.